गोबर का खाद तो हम सब लोग इस्तमाल करते हैं लेकिन डायरेक्ट अगर इस्तमाल करें तो उसका नुकसान होता है तो यहाँ पे देख सकते हैं यह गोबर का खाद डाला और इसके उपर एक छोटा सा स्पिंकलर लगा है इससे अगर इसके उपर पानी गिरेगा तो इसके अंदर की ग्यास निकल जाएगा और सड़ने भी मदद होगी दूसरी चीज़ यहां पर देख सकते हैं वर्मी कंपोस्ट के बेड लगा है बेड तो लगा है अंदर खाद तो बन रही है यह देखिए हैं काफी अच्छी खाद बनिये पत्तियों वाली जो भी सबजे होते हैं मेथी हैं दनिया हैं उस टाइब की इसके उपर लिया जा रहा है और उपर से इसको पूरा पैक किया गया है यह देख सकते हैं यह बास है बास के उपर यह स्टैपलर किया गया है और अच्छे तरीके इसको पैक किया है तो क्या कमाल का यहां पर पूरा का पूरा सिस्टम कि किया गया दोस्तों कैसा लगाई यह बताईएगा और वीडियो को शेर करना और चानल को सब्सक्राइब जोर किजेगा